Hello everyone, welcome back to ssc mathon practice set number 21 है ये RRB NTPC group D के लिए maths based on previous year question series. ये आरआरबी आची रांची, आची नहीं रांची 1912 2007 में आया था। तो सर आप थंबनेल के ऊपर क्यों नहीं लिखते हो? क्योंकि ये एक मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन सीरीज है, इसीलिए हम लोग नहीं लिखते हैं। अभी के पहले 20 सेट में आपको कितना सेट कंप्लीट हो चुका है आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। आज का ये आपका टास्क है, आपको बताना ही पड़ेगा कि नहीं तो आप कंटिन्यू नहीं कर रहे हो, हम सोचेंगे आप कंटिन्यू इसको मेंटेन नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो जो 8 बजे वाला सेट है, जो 8 पी एम वाला SSC CGL previous year chapter wise TCS questions, all TCS question का जो सीरीज चल रहा है, उसको अगर हम लोग लाइव में करेंगे तो कैसा रहेगा, आप कमेंट सेक्शन में जरूर अपना ओपिनियन दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला वाला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In an examination 65 of the student passed in a civics and 60% in history, 40% passed in both subject. If 90 student failed in history and civics both, what is the total number of the students? आप ध्यान से सुनना, ये मैंने आपको करवा दिया था, वेन डायग्राम वाला सेक्शन 4 सेट में करवाया था, आप एक बार जाके चेक कर लिया करो कहाँ पे लक्ष्य बैच का सीरीज दिया हुआ है प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो देखो 65% किसमें है सर, 65% स्टूडेंट पास करता है सिविक्स में, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब देखो सर 40% पास करता है कितने में, बोथ में, 40% बोथ में, और 60% किसमें, हिस्ट्री में। हम लोग जोड़ने का कोशिश करते हैं, 65 प्लस 60 तो क्या हो जाएगा सर, सर ये हो जाएगा आपका 125। इसमें से क्या कॉमन 40% हमने दो बार काउंट कर लिया, हाँ सर, तो इसमें 40% हटा देते हैं तो क्या आ जाएगा 5, इधर होता है 8, तो 85। तो 15% ऐसा है क्या जो कि दोनों सब्जेक्ट में फेल कर चुका है? हाँ सर। क्या ये 15% का वैल्यू दिया हुआ है 90? हाँ सर, पंद्रह छक्के नब्बे, तो 1% का वैल्यू होता है 6 जने, तो 100% का वैल्यू 600 जने, मतलब 600 जन टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट है, ठीक है सर। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Two trains from Patna to Ranchi runs at 6 p.m. and 6:30 p.m. and their speeds are 60 km प्रति घंटा and 75 km प्रति घंटा respectively. After how many kilometer from Patna will both train meets? ध्यान से सुनना, पटना टू रांची तक चल जाता है, एक जाता है छः किलो छः पी एम को, दूसरा जाता है साढ़े छः पी एम को, साढ़े छः पी एम को। ध्यान से सुनना, ये बाबू जो छः पी एम पे जा रहे थे तो ये आधा घंटे में कितना डिस्टेंस जाएगा सर, 60 किलोमीटर प्रति घंटे का औसत से 30 किलोमीटर जाएगा, ठीक है, समझ में आया। ये जो आधा डिस्टेंस, आधा घंटे का जो डिस्टेंस है, ये क्या दोनों के बीच में पहले स्टार्टिंग में डिस्टेंस होगा? हाँ सर। तो ये रिलेटिव डिस्टेंस कैसे कवर करेगा, एक ही तरफ जा रहा है तो दोनों का रिलेटिव स्पीड कितना होता है, 75 माइनस 60 बराबर 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अब 15 किलोमीटर प्रति घंटे का औसत से 30 किलोमीटर कवर करेगा कितना टाइम में, 15 दूना 30, 2 घंटे में। सर साढ़े छः बजे से हमने 2 घंटे के हिसाब कर रहे हैं तो साढ़े आठ बजे मीट करेगा। अब देखो सर साढ़े आठ बजे मतलब कितना दूरी पे मीट हो रहा है, हम ध्यान से सुनते हैं, समझते हैं। 2 घंटे के बाद तो पहले ये छः घंटे, छः बजे से 30 किलोमीटर चल चुका है, ठीक है, आधा घंटे में। उसके बाद 2 घंटे कितना हो जाएगा सर, 120 किलोमीटर जाएगा। पहले 30 घंटा चला, 30 किलोमीटर चला था, अब 120 चला, तो टोटल मिला के कितना आ जाएगा, 150 किलोमीटर चल जाएगा। Option number 2 is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
The length of a rectangle is increased by 40% and its breadth decreased by 30%. The change of the area, अब देखो सर लेंथ बढ़ जाता है 40% और ब्रेड्थ डिक्रीज हो जाता है 30%, तो A minus B minus of A B upon hundred हो जाएगा sir, minus of A B upon hundred, हाँ सर हो जाएगा, क्योंकि एक लेंथ इंक्रीज डिक्रीज ये कब रखता है जबकि multiplication is a constant property होता है, ठीक है, ए बी का कांस्टेंट प्रॉपर्टी, तब जाके ये फॉर्मूला लगता है। तो 40 माइनस 30 कितना हो गया, 10 हो गया, 10 माइनस चार तीन बारह हो गया, तो 2% का डिक्रीज आएगा आपको। Option number 4 is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The length of a plot of land is 4 times its breadth. A playground measuring 1200 meter square occupies 1/3 of the total area of the plot. What is the length of the plot in meter? ध्यान से सुनना, एक प्लेग्राउंड मेजर किया गया 1200 मीटर स्क्वायर ऑक्यूपाई किया, जो 1/3 of the total area of the plot है, तो what is the length of the plot? Sir total area का 1/3 अगर 1200 है तो टोटल एरिया कितना हो जाएगा, बारह तिया छत्तीस सौ, ठीक है, ध्यान से सुनना, 3600। इसमें से length of the plot is, length of the plot is 3 times the breadth, तो ब्रेड्थ हम लोग बी पकड़ लेते हैं, लेंथ एल पकड़ लिए, तो एल बी बराबर क्या है 3600 दिया हुआ है, तो हमें लेंथ निकालना है, what is the length of the plot, तो लेंथ इक्वल्स टू क्या है सर थ्री बी है, या फिर बोल सकते हो breadth equals to L by three, तो इसको L into L by three कर लेते हैं, that is equals to 3600। तो यहाँ से क्या आ जाएगा sir, L square equals to छत्तीस दिया सर, छः तीन अठारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन तिया नौ एक दस, एक सौ आठ जीरो जीरो, ठीक है, तो ये one zero eight double zero किसी का स्क्वायर होगा, क्या पता सर, देखते हैं, थोड़ा सा समझते हैं, ठीक है, थोड़ा सा समझते हैं, मतलब सर क्या दिया हुआ है, length of the 4 times is the breadth, तो सर 1/3 ऑफ द ये जो दिया हुआ था, ये दिया हुआ था कितना सर, अच्छा दुगना था total area, what is the, अच्छा 4 टाइम्स दिया हुआ था सर, गलत लिख दिया तो 4 टाइम्स होगा, ये 4 टाइम्स होना चाहिए था, 4 टाइम्स होना चाहिए था, तो ये 3600 इंटू 4, तो ये क्या हो जाता है सर, रूट करेंगे एल बराबर छः छः के छत्तीस, साठ इंटू दो, तो 120 मीटर लेंथ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर 4। मैं उसी को ढूंढ रहा था कहाँ पे गलत पकड़ लिए थे, यहाँ पे देखो 4 गुना दिया हुआ था, लेंथ 4 गुना है, लंबाई चौड़ाई से 4 गुना है दिया हुआ था। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। In a joint family the average age of the ground presents in 67 years and the average age of the parents, अच्छा पेरेंट्स दिया हुआ था 67 years, the average age of the parents is 35 years and that of the 3 grandchildren. अच्छा यहाँ पे देखो ध्यान से दिया हुआ है, ग्रैंड पेरेंट्स मतलब दादाजी के एज कितना है 67, दादाजी और दादी माँ के, तो इंटू टू कर लेते हैं, छः दूना बारह, सात दूना चौदह, मतलब सर 134 है ये दादा, ठीक है, ये लिख देते हैं दादा का। अब देखो sir average age of parents, parents का मतलब सर पापा मम्मी का, ठीक है, तो पापा मम्मी का लिख लेते हैं 35 गुना दो, तो 35 गुना दो मतलब 70 हो जाता है।
And that of the three grandchildren is six year. मतलब बच्चों का, ठीक है, बच्चों का क्या हुआ सर, बच्चों का हो जाता है छः साल, कितना जने का, तीन जने का, छः तीन अठारह। What is the average age of the family, total family का कितना होगा, आठ चौके बारह, दो कैरी फॉरवर्ड वन, इधर होता है सात तीन दस एकम ग्यारह एकम बारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तो दो टू ट्वेंटी टू अपन कितना जने हो रहा है सर फैमिली में, दो दो चार तीन सात, तो सात से सात तीन इक्कीस, बारह आ गया, सात एकम सात, सात पाँच बारह, thirty one raise to five upon seven year आ गया ना खत्म। Option number two is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A railway train completes the distance between P and Q station in 48 minutes. If its speed is increased by 5 kilometer per hour, then it will complete the same distance in 45 minutes. What was the initial speed? अब देखो क्या दिया हुआ है, ध्यान से सुनना। P and Q के बीच में डिस्टेंस 48 मिनट्स में कवर करता है, ठीक है। तो 48 मिनट्स में जो कवर करता है, हम लोग पकड़ लेते हैं एक्स किलोमीटर प्रति घंटा उसका स्पीड था। तो 48 मिनट में कितना जाता है, 48 इंटू एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, हमने ऐसे ही लिख लिए। अभी कितना हुआ, अभी पाँच किलोमीटर बढ़ चुका है, तो x plus five into forty five minutes में कितना कवर करता है, खत्म कहानी। तो इधर होता है छः आठ अड़तालीस, अच्छा और इधर कितना होता है सर, इधर अच्छा तीन से तीन एकम तीन, तीन छः अठारह, सोलह तीन अड़तालीस, तो सोलह इधर तीन पंद्रह पैंतालीस, तो sir sixteen x minus fifteen x equals to पंद्रह पाँच पचहत्तर, तो एक्स बराबर कितना आता है, सेवेंटी फाइव आता है। तो सेवेंटी फाइव बराबर कहाँ है, ऑप्शन नंबर टू है, initial speed of the train. Sir आपने मीटर पर मिनट यहाँ पे था और कुछ कन्वर्ट क्यों नहीं किया? सर देखो दोनों तरफ ही कन्वर्शन होता, कुछ भी गुना होता दोनों तरफ ही गुना होता, हम लोग सब समझ लेते पी से गुना होता, ठीक है, इस यूनिट को कन्वर्ट करने के लिए तो दोनों तरफ ही पी से गुना होता ना, तो पी कट गया, खत्म कहानी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A 270 meter long train is running at a speed of 25 kilometer per hour. 25 kilometre प्रति घंटे का औसत से चल रहा है, 270 मीटर का long train. In what time will it cross a man coming from the opposite direction at the speed of 2 kilometer per hour? अब देखो सर 270 मीटर को कवर करता है, अभी रिलेटिव वेलोसिटी क्या हुआ मैन का, मैन और ट्रेन का सर 25 था, इधर 2 था तो 27 हो जाएगा ना, हाँ सर 27 हो जाएगा, लेकिन ये तो किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ सर, पाँच बटा अठारह से गुना कर दो, ऊपर अठारह भेज दो, हाँ सर खत्म कहानी। तो सत्ताईस दस दो सौ सत्तर होता है, पाँच दूना दस होता है, अठारह दूना छत्तीस सेकेंड में उस व्यक्ति को कवर कर लेगा वो आदमी, या फिर ट्रेन बोल सकते हो, वो ट्रेन उस व्यक्ति को कवर कर लेगा या फिर क्रॉस कर लेगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The ratio of area of a square of sides A unit in an and an equilateral triangle of sides A unit is. अब देखो स्क्वायर का एरिया क्या होता है, ए स्क्वायर, और इक्विलेटरल ट्रायंगल का sir root three upon four A square, ठीक है। तो यहाँ से ए स्क्वायर ए स्क्वायर काट दो तो क्या हो जाएगा सर, एरिया हो जाएगा four is to root three के रेशियो में, तो फोर इज टू रूट थ्री कहाँ है, ऑप्शन नंबर वन। आपको ये फॉर्मूलाज अगर नहीं आता है तो फिर दिक्कत हो जाएगा, आप थोड़ा सा पढ़ लिया करो, ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का, ज्योमेट्री का फार्मूला है, थोड़ा सा नॉर्मली पढ़ लिया करो तो उससे क्या हो जाएगा आपका आ जाएगा। अगर नहीं आ रहा है तो फिर बताइएगा, देखते हैं क्या कर सकते हैं आपके लिए।
ठीक है, आज हम लोग क्या करेंगे, आज डायरेक्टली ये जो क्लासेस रिकॉर्ड किया जा रहा है डायरेक्टली अपलोड करने की कोशिश करेंगे। देखते हैं साउंड का थोड़ा सा इधर उधर होता है कि नहीं, क्योंकि हम लोग एनहांस करते हैं साउंड को, थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं। अरे प्रीमियर करने के, सॉरी इसके क्या बोलते हो, एडिटिंग के टाइम पे खाली साउंड को एनहांस करता है, नॉइज़ को कैंसिल करता है और इसको दे देते हैं, क्योंकि थोड़ा सा सै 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 करके एक आवाज़ आता है इसके अंदर, तो उसको थोड़ा सा रिड्यूस करता है। आज कोशिश करेंगे कि डायरेक्टली अपलोड हो जाए तो ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Two trains are running on parallel lines at the speed of 50 kilometer per hour and 30 kilometer per hour respectively in the same direction. The first train crosses a man sitting in the slower train in 18 seconds. ठीक है, the length of the first train is, ध्यान से सुनना क्या बोला गया है, two trains running on the parallel lines at a speed of 50 kilometre per hour, ये 50 में जा रहा है, ये 30 में जा रहा है, सेम डायरेक्शन में। The first train crosses a man sitting in the slower train in 18 second, इसको 18 सेकंड में क्रॉस करता है। जो फास्टर ट्रेन जो क्रॉस कर रहा है इसको, क्या ये अपना लेंथ को क्रॉस कर रहा है? हाँ सर, खुद का लेंथ को क्रॉस कर रहा है फास्टर ट्रेन। अब ये 50 यहाँ पे 30 लिख लेते हैं, यहाँ पे 50 लिख लेते हैं। हाँ सर, खुद का लेंथ क्रॉस कर रहा है, कितना सेकंड में? 18 सेकंड में। अब देखो 18 सेकंड में रिलेटिव वेलोसिटी कितना आता है, 20 किलोमीटर प्रति घंटे का औसत से 20 इंटू पाँच बटा अठारह इंटू अठारह, ठीक है, तो अठारह अठारह कट गया, कितना आता है 20 पाँच सौ। क्या ये फास्टर ट्रेन 100 मीटर क्रॉस करता है? हाँ सर, तो उसका लेंथ कितना हो जाएगा सर, 100 मीटर आ जाएगा। Option number two is the correct answer. किसी जगह पे ट्रेन पे बिठा हो, बैठा हुआ है, उसको क्रॉस कर रहा है, मतलब क्या खुद का लेंथ, जो फास्टर वाला ट्रेन है वो अपना लेंथ क्रॉस कर रहा है और कुछ नहीं कर रहा है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। When one is added to a numerator and denominator both of a fraction, it becomes 4. When one is subtracted from numerator and denominator both, it becomes 7. The numerator of the original fraction is, ध्यान से सुनना, हम लोग क्या करते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को एक्स और वाई पकड़ लेते हैं, ठीक है। इसके साथ न्यूमरेटर के साथ 1 ऐड किए, अच्छा सर एक काम करो ना, एक्स बटा वन पकड़ लो, ठीक है, फ्रैक्शन को हमने एक्स बटा वन पकड़ लिए, तो यहाँ पे वन सब्सट्रैक्ट करोगे तो दिक्कत आ जाएगा, नहीं सर छोड़ लेता है, एक्स बटा वाई पकड़ लेता है, तो वन ऐड किए ऊपर नीचे वन ऐड किए तो क्या आ जाता है फोर, वन माइनस करता है तो x minus one y minus one क्या आ जाता है सेवन, तो इन दोनों को गुना करते हैं तो x plus one equals to four y plus four, इधर क्या आता है sir x minus one equals to seven y minus seven, ठीक है। तो इनको जोड़ते हैं तो क्या आता है एक्स को हटा देते हैं, एक्स को हटा दिए, इन दोनों को घटाते हैं, sorry x plus one equals to four y, अच्छा उधर वन को भेज देते हैं, फोर वाई प्लस थ्री ये आ गया, और इधर आता है x equals to seven y minus six, ठीक है। तो इनको घटा देते हैं, कितना आता है सर प्लस आ गया, ये घट गया, तो इधर माइनस थ्री वाई तो उधर भेज देते हैं तो थ्री वाई इक्वल्स टू छः तीन नौ आता है, तो वाई इक्वल्स टू थ्री आता है। वाई के वैल्यू अगर थ्री है तो बिठाओ चार तीन बारह, चार सोलह माइनस एक मतलब पंद्रह, तो एक्स का वैल्यू आ गया पंद्रह। तो fraction numerator of the fraction मतलब एक्स का वैल्यू निकालना है, एक्स बराबर पंद्रह आ जाता है। Option number four is the correct answer. Okay sir, ये ऊपर वाला फ्रैक्शन को निकालने, ऊपर का कहते हैं न्यूमरेटर, नीचे का कहते हैं डिनोमिनेटर, उसी को निकालने के लिए बोला गया था, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
After five years the age of father will be thrice to that of his son, while his age was seven times to that of his son five years ago. The present age of the father. अब देखो सर, पाँच साल के बाद, पाँच साल के बाद, पाँच साल पहले, ये प्रेजेंट एज है। पाँच साल पहले क्या हुआ था सर, फादर और सन क्या था sir, after five years the age of the father will be thrice that of son. तो सर फादर और सन का रेशियो थ्री इज टू वन लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं। ये after five year, before five years ago, पाँच साल पहले क्या था, his age was seven times that of his son, तो father's age is to seven is to one था। इन दोनों का गैप कितना आया छः, इन दोनों का गैप कितना है दो, तो इसके साथ तीन गुना कर लो, खत्म कहानी, तीन तिया नौ इज टू तीन। तो सर सात से नौ होता है दो बढ़ता है, एक से तीन होता है दो बढ़ता है, दो इंक्रीज बराबर सर दस रेशियो, दस साल के समान, दो रेशियो के बराबर दस साल के समान, एक रेशियो के बराबर पाँच साल के समान है, ठीक है, एक रेशियो बराबर पाँच साल के समान है। The present age of the father is, अब सर एक रेशियो के वैल्यू अगर पाँच साल होता है तो पाँच साल के बाद फादर का कितना एज हुआ, नौ पाँच पैंतालीस, तो पाँच साल पहले मतलब प्रेजेंट एज कितना हो जाएगा फादर के एज चालीस साल, ऑप्शन नंबर टू। ये खाली रेशियो वाले प्रॉपर्टी से आप अप्लाई करोगे कितना आसानी से हो जा रहा है, देख रहे हो, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If the sides of a square is increased by 25% the area will increase by, देखो सर साइड्स अगर 25% बढ़ता है तो एरिया कितना आ जाएगा सर, 25 प्लस 25 प्लस 25 इंटू 25 अपॉन हंड्रेड, तो ये होता है ए प्लस बी, क्योंकि यहाँ पे देखो एरिया मतलब सर ए स्क्वायर के प्रॉपर्टी है, ए बी के प्रॉपर्टी, तो 50 प्लस इधर होता है 625, तो 56.25 इंक्रीमेंट हो, इंक्रीज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर बराबर करेक्ट आंसर। ओके सर, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। आपके बीच में एक क्वेश्चन था भाई के कि सर सेट देना पड़ेगा कि नहीं। देखो सर एक चीज़ इसमें हम लोग लगभग लगभग तीन हज़ार के आसपास क्वेश्चन आपको करवा देंगे, ठीक है, जो कि प्रीवियस ईयर बेस्ड होगा और मेरा कुछ खुद का सेट रहेगा। आप उस तीन हज़ार को एक बार कोशिश करना खुद से, मेरे से देखने के बाद भी खुद से दो बार, एक से दो बार प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। उसके बाद आप एक दिन छोड़ के एक दिन करके एक मॉक टेस्ट देते रहो। एक दिन छोड़ के एक दिन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हर एक दिन प्रेशर लेना की ज़रूरत नहीं है, अभी ग्रुप डी के लिए थोड़ा सा टाइम है। तो जैसे ही ये तीन हज़ार क्वेश्चन को आप दो बार प्रैक्टिस करोगे मॉक टेस्ट में देखना आपका कोई क्वेश्चन नहीं अटकेगा, पच्चीस में पच्चीस आपको आएगा Rrb group D का, इतना तो वादा आपको रहेगा, ठीक है। अगर आपको बीस बाईस आ रहा है, अगर आपको बीस बाईस आ रहा है, आप एनालिसिस करो और बताओ कौन सा वाला चैप्टर आपका दिक्कत हो रहा है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। अगर लग रहा है कि मेरे साथ आप उसको एनालिटिक्स को आप शेयर कर सकते हो, तो आपका कौन सा कौन सा चैप्टर में प्रॉब्लम हो रहा है आप मेल करोगे कहाँ पे sir, exam portal S S C mathon at the rate of Gmail dot com पे, ठीक है। उससे क्या होगा मैं आपको बता दूंगा या फिर गाइड कर पाऊंगा कि कहाँ पे होगा। लेकिन हमेशा एक चीज़ सोचिएगा कि जिस दिन मेल कर रहे हो उसी दिन मैं आपको रिप्लाई नहीं दे सकता, क्योंकि बहुत सारा शेड्यूल यहाँ पे पहले से ही जमा हुआ है, ठीक है। क्योंकि मेरा तीस दिन का बनाया हुआ जितना सारा पीडीएफ मैंने मेहनत करके बनाया था सारे के सारे उड़ गया, मेरा मशीन्स ख़राब हो गया, दोनों ही एक लैपटॉप और एक कंप्यूटर ही ख़राब हो गया था, फिर जाके फिर कंप्यूटर को रिपेयर किए, तब जाके अभी प्रोसेस में ठीक ठाक चल रहा है, ठीक है। तो तीस दिन का पीडीएफ खराब हो गया मतलब आपका काम कितना बढ़ गया, समझ में आ रहा है आपको। इसीलिए आप जब मेल करोगे SSC math exam portal Ssc mathon at the rate of Gmail dot com, क्या बोले, Exam portal Ssc mathon, portal Ssc mathon at the rate of Ssc mathon at the rate of Gmail dot com, ठीक है। ये, ये अबाउट में भी दिया हुआ है, आप चेक कर लेना मेल को, तो और कर देना वहाँ पे क्या आपको प्रॉब्लम कहाँ पे हो रहा है, तो मैं उसको एनालिसिस करके आपको बता दूंगा किस तरीके से आपको उसको सुधारना है, ठीक है। आपको मेल पे ही बता देंगे, कोई वीडियो अलग से नहीं आएगा, उसी मेल पे रिप्लाई आ जाएगा। थोड़ा सा काम बढ़ जाएगा मेरा, लेकिन फिर से आपको अगर इससे आपको सुविधा होता है तो आप ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। देखो क्या लिखा हुआ, a wheel makes a hundred thousand revolution to cover a distance of 88 kilometre, the diameter of the wheel. ध्यान से सुनना, 88 किलोमीटर मतलब सर 88,000 मीटर बोल सकते हैं। हाँ सर, 88,000 करता है कितना, 1000 रेवोल्यूशन में, तो काट देते तो एक रेवोल्यूशन में 88 मीटर कवर करता है। अगर 88 मीटर कवर करता है तो क्या बोल सकता है सर, सर टू पाई आर बराबर सर 88, तो यहाँ से आर बराबर क्या आ जाएगा, टू are बराबर क्या आ जाएगा सर, 88 अपॉन 22, ऊपर 7 पाई से डिवाइड करते तो बाईस चौके सर 88, तो क्या होता है चार सात अट्ठाईस, तो इसका डायमीटर कितना हुआ 28 मीटर। देखो सर एक चीज़, इस क्वेश्चन में डायमीटर मांगा था, आप किसी भी तरीके से रेडियस निकालो मत, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। Kanti started a business investing 9,000 after 5 months. Sudhakar joined the business investing 8,000. If the end of the year they earn a profit of 6970, then what will be the share of the Sudhakar in profit? ध्यान से सुनना, कांति कितना में किया सर 9000 में, ये कांति ये सुधाकर है, ठीक है। आफ्टर कितना महीना, 5 महीना, तो सुधाकर ने कितना में ज्वाइन किया सर 8000, कितना महीने के लिए सर 7 महीने के लिए, 8000 लिख के आठ, 8800 लिख दे रहा हूँ। अच्छा ठीक है, आठ पाँच सा-, पाँच महीने के बाद मतलब 7 महीने के लिए ये काम आया। इसका कितना आया सर 12 महीने के लिए, तो इसको 0 हटाओ 0 हटाओ, तो चार दूना आठ, चार तीन बारह, तो नौ तीन सत्ताईस आता है, इसका सात दूना चौदह आता है। तो रेशियो कितना आया twenty seven upon fourteen. Total कितना रुपीज़ आया 6970। किसका निकालना है सर सुधाकर का, सुधाकर का कितना आ जाएगा सर चौदह अपॉन सत्ताईस सौ चौदह, सात चार ग्यारह, कैरी फॉरवर्ड वन, तीन एक इकतालीस, तो इधर से कितना आता है सर इकतालीस से कम इकतालीस देख लेते हैं, इकतालीस से कम इकतालीस, और कितना आता है सर 41 चल जाएगा, तो इधर होता है ट्वेंटी टू एट्टी सेवन, तो सात एकम सात, सात चार अट्ठाईस, तो इकतालीस सेवन सर, तो वन सेवेंटी आता है। तो 170 आता है मतलब सर आपका सत-, सत्रह इंटू चौदह गुना करना है तो चार सात अट्ठाईस, लास्ट में आठ आएगा तो जीरो आएगा और आठ आएगा कौन सा है ऑप्शन नंबर 3, देखो 2380 आपके लिए आंसर दिया हुआ है। क्या आपको कोई दिक्कत है इसमें कि ऑप्शन नंबर 3 मार्क करने में? आप गुना कर सकते हो, खुद से गुना कर लो। तो सत-, एक सौ सत्तर इंटू दस क्या हो जाएगा सत्रह सौ, एक सौ सत्तर इंटू चौदह चार क्या हो जाएगा सर जीरो जीरो जीरो, सात चौका अट्ठाईस, कैरी फॉरवर्ड दो, चार एकम चार पाँच छः, तो सिक्सटी एट। तो यहाँ से क्या आता है एट जीरो आठ सात पंद्रह, छः छः बारह एकम तेरह, तो तेईस सौ अस्सी आ गया खत्म कहानी। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
In what time rupees eight thousand at 3% simple interest per annum will produce some earning as rupees 6000 does in 5 year at 4% simple interest. ध्यान से सुनना सर, छः हज़ार रुपये क्या बोला गया है? देखो छः हज़ार रुपये पाँच साल में चार प्रतिशत के हिसाब से जो इंटरेस्ट प्रोड्यूस करता है वो इन व्हाट टाइम, किस समय में आठ हज़ार रुपये में तीन प्रतिशत के हिसाब से किस समय में एक ही इंटरेस्ट प्रोड्यूस करेगा। सर हमने टी समय ले लिया तो जीरो जीरो हटा देता, जीरो जीरो हट गया, तो इधर क्या होता है सर जीरो जीरो हट गया, तीन दूना छः होता है सर, दो से काटते हैं तो दो चक्का आठ, तो चार चार कट गया, तो टी इक्वल्स टू फाइव साल, तो पाँच साल में एक ही प्रोड्यूस करेगा। Option number three is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। If 10 men or 18 boys can do a piece of work in 15 days, then 25 men and 15 boys together will do twice the work in कितना दिन में काम करेगा। ध्यान से सुनना, और है एंड है, मैंने आपको क्या कहा था कि नंबर ऑफ डेज को लिखेंगे एंड मेन बाई और मेन। एंड मेन कितना है 25 है, देखो एंड मेन मतलब एंड के साथ जो मेन लिखा हुआ है वो 25 है, अपन और के साथ कितना मेन लिखा हुआ है 10 है, plus and men and boys 15 है और और बॉयज़ कितना 18 है, तो इसको जोड़ो तो 15 ऊपर और नीचे कितना हो जाएगा अठारह दस एक सौ अस्सी कर लेते हैं, तो पच्चीस इंटू अठारह, ठीक है, अच्छा नब्बे कर लेते हैं ना, तो ऊपर नब्बे अठारह पाँच नब्बे, ठीक है, तो दस नौ नब्बे, तो पच्चीस इंटू नौ प्लस इधर पंद्रह से कितना होता है सर, नौ से पाँच हो जाएगा, पंद्रह इंटू पाँच, अठारह पाँच नौ नब्बे होता ना, हाँ सर, तो सर फिफ्टीन इंटू नाइन्टी नीचे कितना आ जाएगा पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस और पंद्रह पाँच पचहत्तर सेवेंटी फाइव, तो कितना आता है तीन सौ आ जाएगा ना, हाँ सर तीन सौ आ जाएगा, तो काट दिया तीन दस तीस, तो तीन तिया नौ, तो दस से काटेंगे तो पाँच दूना दस, पाँच तीन पंद्रह, तीन तिया नौ, नौ बटा दो दिन। अब देखो ध्यान से सुनना, then will do the twice the work, अच्छा नौ बटा दो दिन में करता है वो वाला काम, एक काम, तो उसका दुगना काम करेगा कितना दिन में, नौ दिन में। Option number three is the correct answer. ठीक है सर, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A tap can fill a tank in 25 minutes, another tap can empty in fifty fifty minutes. If both the taps are open together simultaneously the tank will be filled. मतलब एक 25 मिनट में फिलअप करता है, दूसरा खाली करता है 50 मिनट में, तो टोटल टैंक कैपेसिटी 50 ले लेते हैं, टोटल टैंक कैपेसिटी टीटीसी बराबर 50, तो 25 मिनट में फिलअप करता है 50 यूनिट, मतलब एक मिनट में दो यूनिट, 50 मिनट में खाली करता है 50 यूनिट, मतलब एक मिनट में खाली करता है एक यूनिट, तो दोनों ने मिलकर एक यूनिट फिलअप करता है। अब 50 यूनिट का टैंक कितना एक यूनिट प्रति मिनट के हिसाब से कितना टाइम लगेगा सर, 50 मिनट ही लगेगा। Option number four is the correct answer. ठीक है सर, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A garrison of 200 men has provisions sufficient for 24 weeks. मतलब कुछ खाना दिया हुआ है 200 जने का चौबीस साल, चौबीस हफ्ते के लिए। At the end of the first week a reinforcement of 18 men arrives, मतलब सर 80 मेन का 80 मेन वहाँ पे जाके पहुंचा एक साल एक, एक हफ्ते के बाद ही। And the ration per day Of each man of them reduce from 900 grams to 750 grams, for how many days longer can they hold out. अब देखो ध्यान से सुनना, ये समझना हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखो 200 जन के लिए था, कितना सब हफ्ते के लिए बचा हुआ था सर? 23 हफ्ते के लिए बचा हुआ था। देखो एक हफ्ता तो खा लिया, हाँ सर 23 हफ्ते के लिए बचा हुआ था। हर एक का कितना था सर? 900 ग्राम करके था। अभी कौन सा आदमी है सर? अभी 80 मैन जुड़ गया तो 280 हो गया। कितना ग्राम करके लग रहा है सर? 750 ग्राम करके लग रहा है। तो कितना दिन के लिए बचेगा? तो ये हो जाएगा नंबर ऑफ डेज। खत्म कहानी, हिसाब करो, जीरो जीरो हटाओ तो पच्चीस या पचहत्तर, पच्चीस चौके सौ। देखो दो जीरो हटा दिए तो चार कर लिए, ठीक है। तो तीन से काटते हैं तो कितना आ जाएगा? तीन तिया नौ, ठीक है, तीन नौ सत्ताईस, अच्छा नहीं हो रहा है। और इधर कितना होता है? दो से दो चौदह अट्ठाईस, तो दो सात चौदह, इधर होता है दो दूना चार, तो तीन दूना छः और तेईस, सर तेईस इंटू तीन इंटू दो अपॉन सात आ रहा है। हमने सही किए सर? पता नहीं, देख लेते हैं। देखो सर कितना दिन के लिए रहेगा, ये तो वीक के लिए हमने हिसाब किया था, तो सर एक वीक बराबर सात दिन कर लेते हैं, तो सात दिन खत्म कर लिया, काट दिए, तो तेईस तीन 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 तेईस छः, तो छः तीन अठारह कैरी फॉरवर्ड वन, छः दूना बारह एकम तेरह, तो एक सौ अड़तीस दिन के लिए खाना बचा हुआ रहेगा। कहाँ पे है? ऑप्शन नंबर थ्री पे है, देखो एक सौ अड़तीस डेज, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। The ratio of Sonu's age to Vijay's age is four is to five, ठीक है, and that of Sonu's age to Subodh's age is five is to six. If the total their ages is sixty nine years, how old is Vijay? देखो सर सोनू के एज और विजय के एज क्या है सर? फोर इज टू फाइव दिया हुआ है। अच्छा यहाँ पे देखो ratio that of Sonu to Subodh, तो सोनू के साथ सुबोध ले लेते हैं, इसका कितना हुआ? फाइव इज टू सिक्स, ठीक है। तो देखो सर ये दोनों इक्वल करना है, तो इसको पाँच से गुना करो, इसको पाँच से गुना करो, इसको चार से गुना करो, पाँच चौके बीस, पाँच पाँच पच्चीस, तो देखो पाँच चौके बीस आ गया, इसका इक्वल हो गया ये दोनों का। अब पाँच से गुना चार से गुना करते हैं, चार चौके चौबीस, तो चौबीस आ गया। देखो रेशियो आ जा रहा है। अब how old is Vijay, Vijay कौन सा है सर? लास्ट वाला, बीच वाला है पच्चीस, तो पच्चीस अपॉन इधर जोड़ते हैं तो कितना होता है सर? पाँच चार नौ, दो तीन छः, सिक्सटी नाइन इंटू सिक्सटी नाइन साल, इनका साम था ना सिक्सटी नाइन, कट गया, पच्चीस साल का है कौन? Vijay. Option number four is the correct answer. ये थोड़ा सा ही कैलकुलेशन था, इतना आसान क्वेश्चन पहले आपको नहीं दिखेगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। One side of a parallelogram is 14 centimeter long, its perpendicular distance दिया हुआ है from the opposite side is 16 centimeter. What is the area of the parallelogram? Sir 14 into 16 हो जाएगा इसका एरिया, और कोई दिक्कत है नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो sir half into base into height करोगे एक ट्रायंगल का मिलेगा, फिर से half into base into height करोगे, ठीक है। तो ये कर लेते हैं, तो 14 इंटू 16 कितना हो जाएगा? छः चौके चौबीस, चार आएगा लास्ट में। देखो सर चार आ गया, option number two is the correct answer, two twenty four. आप गुना करते रहना, मैं आपको खाली शॉर्ट ट्रिक सिखा रहा हूँ कहाँ से आंसर आपको निकालना है, कैसे किस तरीके से, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
A metallic cube of dimension 27 into eight into one, twenty seven into eight into one दिया हुआ है, melted to form a cube. What is the difference in surface area of the two solids. देखो सर इसको गुना करके हमें क्या निकालना है, क्यूब निकालना है। देखो ध्यान से, तो ये क्या होता है सर आठ, इधर होता है ए इक्वल्स टू साइड्स क्या मिल जाएगा सर, इधर होता है आपका दो इंटू तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, मतलब छः साइड वाले। अब देखो सर मेल्ट, जो क्यूब को मेल्ट किया गया है उसका सरफेस एरिया क्या होता है sir, two into A B plus B C plus C A, ठीक है, जहाँ पे ए बी सी हम लोग ऐसे पकड़ लेते हैं। तो क्या हुआ sir, two into two into what is the difference निकालना था सर, टू इंटू हमें क्या मिल गया ए बी सत्ताईस इंटू आठ, अच्छा प्लस बी सी आठ into one plus C A one into twenty seven, मतलब ट्वेंटी सेवन। तो टू इंटू यहाँ से क्या आ जाएगा सर एरिया, सर सत्ताईस इंटू आठ कितना होता है सर, सत्ताईस आठ दो सौ सोलह, आठ सात छप्पन, छः कैरी फॉरवर्ड पाँच, आठ दूना सोलह पाँच कितना होता है सर, छः पाँच ग्यारह, तो दो सौ सोलह आ गया। दो सौ सोलह प्लस आठ प्लस सत्ताईस, ठीक है, तो ये देख लेता है कितना होता है सर, सत्ताईस और आठ कितना होता है सर, नौ तीन सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, छत्तीस मतलब पैंतीस, पैंतीस इसको जोड़ते हैं तो कितना होता है सर, पाँच छः ग्यारह कैरी फॉरवर्ड वन, और तीन एकम चार एकम पाँच, तो two fifty one, two fifty one into two, पच्चीस दूना पचास और टू, फाइव जीरो टू आ गया, ठीक है। तो फाइव जीरो टू इसका एरिया आया। और अभी के लिए क्यूब का एरिया कितना हुआ सिक्स स्क्वायर, मतलब छः छः छत्तीस छः दो सौ सोलह। तो अभी इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ फाइव जीरो टू और दो सौ सोलह, तो छः छः बारह, एक आ गया, आठ आता है, एक आ गया, फिर तीन आ गया, दो, टू एट्टी सिक्स आ गया। तो option number two is the correct answer. Okay sir, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A sum of money deposited at compound interest becomes rupees 6690 in 3 years and rupees 10035 in 6 years. The amount is, ध्यान से सुनना, हमें क्या दिया हुआ है सर, 6690 हो जाता है कितना साल में sir, one plus R upon hundred whole, whole to the power three साल में। और सर देखो sir one zero zero, one zero zero three five कितना साल में हो गया सर, छः साल में हो गया, तो one plus R upon hundred whole to the power six. अब ध्यान से देखो हम लोग यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, one plus R, R upon hundred whole to the power three. हाँ sir, one plus R upon hundred whole to the power three बराबर क्या आया वन जीरो जीरो थ्री फाइव, ये जीरो कहाँ गया, one zero zero three five upon six zero zero six six nine zero, तो जीरो कट, अच्छा पाँच से काटेगा तो पाँच एकम पाँच एकम छः आता है, पाँच तीन पंद्रह एकम सोलह आता है, पाँच तीन पंद्रह और पाँच आठ चालीस, तो यहाँ से क्या आता है पाँच दूना दस जीरो जीरो पाँच सात पैंतीस, तो टू थाउजेंड सेवन अपॉन इधर आता है आपका कितना आया सर, इधर आ गया वन थ्री थ्री एट। अब देखो सर एक चीज़ ध्यान से देखना, हम लोग यहाँ पे क्या बोल सकते हैं, ये दोनों, अच्छा ये, ये अमाउंट था इक्वल्स टू प्रिंसिपल लिखना था सर, ये प्रिंसिपल था तो दोनों कट गया। हम लोग क्या यहाँ से निकाल सकते हैं कि प्रिंसिपल का वैल्यू किसी तरीके से, हाँ सर निकाल सकते हैं प्रिंसिपल के वैल्यू। देखो सर यहाँ पे पुट कर देते हैं तो क्या आता है six six nine zero equals to principal into sir two thousand seven upon one three three eight, हाँ सर होगा।
समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। देखो sir two six six principal equals to क्या हो जाएगा, six six nine zero into sir one three three eight upon two thousand seven. हाँ सर हो जाएगा। तो देखो सर टू थाउजेंड सेवन कहाँ से होता है, सात दूना नौ, तीन से काटेगा, तीन छः अठारह उन्नीस बीस, तीन छः अठारह उन्नीस बीस, तीन नौ सत्ताईस, ठीक है। अच्छा sir six six nine zero three ज़ार टू थाउजेंड सेवन आता है, six six nine zero ten ज़ार ये आता है, तीन से काटते हैं, तीन चौके बारह, तीन चौके बारह, तीन छः अठारह, तो फोर फोर सिक्स जीरो आ जाएगा आपका आंसर। कहाँ है option three is the correct answer. ये थोड़ा सा अलग तरकीब लगाए, आप चेक कर लेना एक बार कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। एक 20 लीटर का मिक्सचर है, ratio of the milk and water five is to three, इसमें मिल्क एंड वाटर दिया हुआ है five is to three. When four litre mixture is substituted by four litre milk, the ratio of the milk and the water in the new mixture. ये कैसे निकालते हैं, ध्यान से सुनना। इसमें कितना था सर, 20 लीटर का मिक्सचर में सर 5 लीटर था मिल्क, मतलब सर फाइव इज टू थ्री, पाँच तीन आठ, तो सर ट्वेंटी इंटू पाँच बटा आठ था मिल्क। अच्छा वाटर कितना था सर, ट्वेंटी इंटू थ्री बटा आठ था वाटर, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा सर, 20 लीटर का एक मिक्सचर था, क्वांटिटी कितना था सर, 20 लीटर था। अब sir when 4 litre of mixture is substituted, अब देखो सर 16 में समझते हैं, 16 में हम लोग समझते हैं पहले, ठीक है। 16 में इतना था तो 16 में कितना था, 4 लीटर तो हटा लिए ना, तो देखो सर आठ दूना सोलह, पाँच दूना दस था, कितना मिल्क था, और इधर कितना था सर आठ दूना सोलह, तीन दूना छः था वाटर, ठीक है। ये मिल्क है, ये वाटर है। अब क्या किए ऐड सर, 4 लीटर ऑफ मिल्क ऐड किए by 4 litre of milk, mixture को हटा लिए, मतलब इवन तरीके से हट गया ना। हाँ सर 4 लीटर मिल्क ऐड किए तो पहले 10 था, अभी 4 हो गया, 14 हो गया मिल्क, तो 14 लीटर मिल्क हो गया। The ratio of the milk and the water fourteen into six, six, दो तिया छः, दो सात चौदह, सेवन इंटू थ्री हो गया ऑप्शन नंबर 3। क्या ये आसान था? हाँ सर आसान था, बहुत आसान था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। एक बैग में 25 पैसा, 10 पैसा और 5 पैसा, 10 पैसा और 5 पैसा का कॉइन्स था, जिसका रेशियो था one is to two is to three. Value of the coins 30 रुपए का वैल्यूएशन था। What is the number of the 5 paisa coins. अब ध्यान से सुन, ध्यान से सुनना सर, पैसे में हम लोग समझते हैं 30 रुपये बराबर तीन हज़ार पै-, तीन हज़ार पैसे था, ठीक है, 3000 पैसे थे। 3000 अगर पैसे थे तो इनको गुना कर लेते हैं वैल्यूएशन में 25 पैसा, इसका आता है 20 पैसा, इसका आता है 5 3 15 पैसा, तो इनको जोड़ते हैं तो कितना आता है सर, 25 और 20 कितना आता है सर, 25 और 20 45 और 5 50 और 60 आता है। तो 3000 पैसे में अगर 60 पैसे के औसत से हिसाब करें तो 6 5 30 आता है ना, हाँ सर, तो 50 आ जाएगा। तो 50 एक एक करके रेशियो में था, 50 एक एक करके रेशियो में था। इनका देखो वैल्यूएशन आता है 15, तो 50 इंटू पंद्रह इसका वैल्यूएशन आ गया, या फिर बोल सकते हो पाँच तीन पंद्रह, डेढ़ सौ पाँच पैसे का कॉइन था। अब नंबर ऑफ देखो हर एक का रेशियो कितना आया, 50 करके आया हर एक का रेशियो वैल्यूएशन में, तो पाँच तीन पंद्रह इसका रेशियो कितना था, 3 था, पाँच तीन पंद्रह आया, मतलब टोटल डेढ़ सौ, डेढ़ सौ पैसे थे 5 पैसे का, डेढ़ सौ पाँच पैसे का कॉइन थे, ठीक है, समझ में आया। ये बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है।
ए और बी एक कंपनी स्टार्ट करता है, A invested the thrice to that of B, मतलब बी किससे तीन गुना, ए इन्वेस्ट करता है three B. The period investment of A is twice that of B, मतलब T A equals to twice of T B. B कितना मिलता है सर? बी को मिलता है चार हज़ार, एनुअल प्रॉफिट में से चार हज़ार मिलता है। Then the total profit, total profit क्या हो जाएगा, टोटल प्रॉफिट कितना आएगा, ये आपके लिए होमवर्क रहता है, ठीक है। आप देखना, कमेंट करके जरूर बताइएगा। आंसर आता है तो, अगर आप कर सको तो, आपसे अगर नहीं होता है तो फिर छोड़ दो, अगर होता है तो कमेंट करके बताना, जिसका कमेंट पहले आएगा उसको क्या कर देंगे, कमेंट को पिन कर देंगे। Thank you, bye bye, stay tuned for the next class.